यहां पे हम इसका decimal expansion लगाते हैं 329 को divide करता हूँ मैं 400 से 329 जो है मेरा वो less than 400 का तो मैं यहां पे 0 गाइट करता हूँ 0 गाइट करने के लिए मैं यहां उपर 1 decimal point गाइट करता हूँ कुछ ऐसे तो यहां पे हम जिरो गाइट करता हूँ तो यह हो जाएगा 3290 अब यहां मैं 400 को 8 से multiply करता हूँ तो यह आजाएगा 3200 remainder बचेगा मेरे पास 90 क्योंकि decimal है तो मैं 0 गाइट करते हूँ end में तो 90 का आजाएगा 900 402 से multiply करता हूँ यह आजाएगा 800 remainder बचेगा 100 क्योंकि decimal point है तो 1 0 गाइट करते हैं तो 1000 आजाएगा दुबारा 400 टूजा करते हैं तो यह आजाएगा 800 और यहां remainder बचेगा 200 क्योंकि यहां पर decimal point है तो मैं 0 गाइट करता हूँ तो यहां पर हम प्लाइग करते हैं 4 into 5 यानि 20 400 into 5 होगा 20,000 sorry 2000 तो यहां पर remainder बचेगा 0 यानि यह जो expansion है मेरी 329 पर 400 यह आगया 0.8225 यह expansion खतम हो रही है इसके आगे बढ़ने रही तो यह मेरी terminating expansion है झाल करते हैं